Welcome to our channel. Fifth January RRB NTPC shift 1 का एग्जाम खत्म हो चुका है। तो यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस हमें मिले हैं, उनको यहाँ पे डिस्कस करेंगे ताकि आपको पता चल सके कि आगे चल के जो है किस तरह क्वेश्चंस आपको मिलने वाले हैं, अभी लेवल कैसा है, ये सारी चीज़ जो यहाँ पे डिस्कस करेंगे। लेवल जो है स्लाइटली अप गया है, अगर हम देखें तो पाँच परसेंट हम मान सकते हैं कि स्लाइटली अप गया है, लेकिन लेवल अभी भी वही है जो पहले लेवल था। अलग अलग शिफ्ट्स में जो हमने पहले देखा है लेवल वही है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उनको यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं, देख लेते हैं, ताकि अपकमिंग जो एग्जाम्स होने वाले हैं उसके लिए स्टूडेंट को बेनिफिट मिल पाए। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन जो हमें मिला है ये मिला है तमिल न्यू ईयर को जो है अलग कौन से नाम से जाना जाता है, तो इसे जो है पुथेंदु के नाम से जाना जाता है। तो ये बिल्कुल याद रखना, तमिल न्यू ईयर को जो है पुथेंदु के नाम से जाना जाता है। इसी तरह अलग अलग जो स्टेट्स के न्यू ईयर हैं ये बिल्कुल याद रखना है कि इनको कौन से नाम से जाना जाता है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत तरह के इस तरह के जो है क्वेश्चंस बार बार जो है बनते हैं, बार बार रिपीट होते हैं। यहाँ पे फुल फॉर्म पूछा गया है, ये कंप्यूटर का सवाल है। सीएसएस का फुल फॉर्म पूछा गया है। सीएसएस बेसिकली मान सकते हैं कि एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, बहुत आसान सा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होता है और इसे जो है वेबसाइट बनाने में जो है इसे काम में लिया जाता है। H T M L, C S S ये सबको काम में लिया जाता है। H T M L, C S S हो गया, जावा स्क्रिप्ट हो गया, पाइथन हो गया, ये सारे जो है वेबसाइट्स वेब पेजेस को बनाने के लिए जो है इसे काम में लिया जाता है। तो यहाँ पे सीएसएस का फुल फॉर्म पूछा गया है, कैस्केडिंग स्टाइल शीट जो है इसका फुल फॉर्म ये बेसिकली है। तो ये जो है ये फुल फॉर्म पूछा गया था। तो Computer Abbreviation के ऊपर में ऑलरेडी हमने वीडियो बना दिया है, उस वीडियो को जरूर देख के जाना। Computer Abbreviation से एक सवाल जरूर बन रहा है और सीएम गवर्नर से एक सवाल जरूर बन रहा है, मतलब दो नंबर अब तो आप आराम से स्कोर कर सकते हैं एग्जाम में। ये जो है बहुत आसान सा जो है सेक्शन है। उसके बाद नेक्स्ट जो यहाँ पे क्वेश्चन बना है, बृहदेश्वर टेम्पल कहाँ है, काफ़ी बार हमने कवर अप किया है, तो Static Gk में जरूर इसको देख लेना। तो जितने भी इंपॉर्टेंट टेम्पल्स है उसके ऊपर वीडियो बना दिया है। Static Gk का जो प्लेलिस्ट है उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहाँ जाकर सारे Static Gk का वीडियोस देख लेना जो जो आपने नहीं देखा है, जिस टॉपिक से आपने वीडियो नहीं देखा है। तो इसका लोकेशन जो है पूछा गया है, तो इसका लोकेशन जो है ये है तंजावुर, तमिलनाडु में जो है ये प्रेजेंट है। तो तंजोर जो है इसी का जो है ये नया नाम है तंजावुर, और ये जो है तमिलनाडु में प्रेजेंट है बृहदेश्वर टेम्पल। इसका लोकेशन जो है पूछा गया था। ओल्डेस्ट डैम इन इंडिया ये पूछा गया है, तो कालानाई डैम काफी बार हमने भी डिस्कस किया है अलग अलग अपने Static Gk के क्वेश्चंस में, जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन में। तो कालानाई डैम जो है ये चोला डायनेस्टी के दौरान बनाया गया था, आज भी ये है और आज भी जो है इसे यूज किया जाता है। तो ये जो है ओल्डेस्ट डैम इन इंडिया ये पूछा गया था, तो कालानाई डैम जो है ये चोला डायनेस्टी के दौरान बनाया गया था, आज भी ये जो है प्रेजेंट है। फुल फॉर्म ऑफ लिफो पूछा गया था, तो लिफो फीफो ये जो है यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। तो लास्ट इन फर्स्ट आउट जो है ये यूज किया जाता है, ये बेसिकली कंप्यूटर आर्किटेक्चर से जो है ये सवाल है, कंप्यूटर आर्किटेक्चर में इनको यूज किया जाता है। तो फीफो का अगर फुल फॉर्म इसका पूछा जाए तो first in first out, LIFO का जो है ये है full form last in first out जो है इसका जो है ये फुल फॉर्म है। इसी तरह जो है और भी पूछा जा सकता है, लीलो का भी पूछा जा सकता है, इस तरह के लास्ट इन लास्ट आउट ऐसा भी हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें जो है पूछे जा सकते हैं। ये जो है कंप्यूटर आर्किटेक्ट से ये सवाल है, यहाँ पे फुल फॉर्म पूछा गया था। बेसिकली ये कंप्यूटर का जो है फुल फॉर्म पूछा गया है यहाँ पे, कंप्यूटर से रिलेटेड वो क्वेश्चन था। Shades of saffron from Vajpayee to Modi, इसका ऑथर पूछा गया तो सबा नकवी जो है इसके ऑथर है। ये बुक्स के बारे में पूछा गया है, इसका ऑथर, तो बुक्स एंड ऑथर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल ध्यान रखना। ये करंट अफेयर में हमने कवर अप कर दिया है, important books and their authors 2020 2019 के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हैं उनको जरूर देख लें। प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, करंट अफेयर का जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, जहां पर जाकर आप सारे करंट अफेयर के वीडियोस बिल्कुल देख सकते हैं और एक बार रिवीजन भी बिल्कुल कर सकते हैं। और सेक्शन वाइज कवर अप कर दिया गया है हर चीज़ को, वहाँ पे आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाला। तो Current Affairs 2020 का भी प्लेलिस्ट का जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बना है who led Khilafat movement. तो यहाँ पे अली ब्रदर्स जो थे इन्होंने इसे लेड किया था खिलाफत मूवमेंट को। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हिस्ट्री से काफ़ी सारे क्वेश्चन यहाँ पे बन रहे हैं, इसे भी कई बार हमने डिस्कस किया है, अपने जनरल अवेयरनेस के एमसीक्यूज में डिस्कस किया है। तो खिलाफत मूवमेंट को किनके द्वारा लेड किया गया था, तो अली ब्रदर्स के द्वारा जो है इसे लेड किया गया था। मौलाना मोहम्मद अली एंड मौलाना शौकत अली, इनके द्वारा जो है ये अली ब्रदर्स थे, इनके द्वारा जो है खिलाफत मूवमेंट यहाँ पे लेड किया गया था। एक क्वेश्चन ऐसा बना था, बिहार is to Jharkhand to Madhya Pradesh is to Chhattisgarh जो है ये होगा, क्योंकि बिहार से अलग होकर जो है झारखंड बना था 2000 साल 2000 में, उसी तरह साल 2000 में नवंबर में जो है मध्य प्रदेश से अलग होकर जो है छत्तीसगढ़ बना था, दोनों ही एक ही साल ही बने थे। तो ये क्वेश्चन इस तरह बना था, तो ये बिल्कुल आपको ध्यान रखना है। इसे आप रीजनिंग में भी कंसिडर कर सकते हैं और ये इसे जो है जीएस में भी कंसिडर किया जा सकता है। तो ये जो है एक नॉर्मल सवाल बना था, आसान सा सवाल है। ला लीगा का ब्रांड एम्बेसडर पूछा गया है 2020, ला लीगा आगे पूछा जा सकता है विनर कौन है, तो ये बिल्कुल याद रखना, रियल मैड्रिड ने बार्सिलोना को 2-0 से हरा के जो है ये टूर्नामेंट जीता था, ला लीगा का इस बार का जो टूर्नामेंट था। और पूरे 90 इयर्स का इतिहास में पहली बार नॉन फुटबॉलर को यहाँ पे ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, रोहित शर्मा को जो है इसे ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था। तो ये क्वेश्चन बना था। आगे चल के ला लीगा जो है फुटबॉल टूर्नामेंट है, इसके बारे में पूछा जा सकता है विनर कौन है, तो रियल मैड्रिड जो है ये क्लब विनर था, यहाँ पे इन्होंने बार्सिलोना को हराया था by 2-0। Which acid protect stomach, तो यहाँ पे हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है ये बेसिकली हमारे स्टोमक को प्रोटेक्ट करता है फ्रॉम डिफरेंट पैथोजेंस। तो यहाँ पे जो है हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है ये डाइजेशन में भी मदद करता है, साथ में हमारे स्टोमक को बचाता है फ्रॉम डिफरेंट पैथोजेंस। तो ये भी क्वेश्चन जो है यहाँ पे बना था। आज कुछ क्वेश्चन जो है बायोलॉजी से बने थे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है यहाँ पे बने थे। न्यूरॉन्स के रिलेटेड भी कुछ क्वेश्चन बना था, लेकिन पूरा क्वेश्चन हमें नहीं मिला, इसलिए हमने यहाँ पे कवर अप नहीं किया है। ऐसा इन्फॉर्मेशन कहाँ स्टोर होता है न्यूरॉन में, शायद ये है, लेकिन न्यू-, एक पर्टिकुलर न्यूरॉन में जो है इन्फॉर्मेशन स्टोर नहीं होता है, ये बल्क में काम करते हैं, बल्क में जो है इन्फॉर्मेशन स्टोर होता है, पूरा नेटवर्क यहाँ पे काम करता है। बेसिकली ये इसके पीछे का फंडा है, लेकिन क्वेश्चन पूरी तरह नहीं मिला, इस वजह से जो है उसको हमने कवर अप यहाँ पे नहीं किया है। नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे पूछा गया है या फिर वर्ल्ड स्टैटिस्टिक्स डे पूछा गया है, ये दोनों में से कोई एक सवाल जरूर पूछा गया। अगर नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे पूछा गया है तो 29 जून को ये सेलिब्रेट किया जाता है। वर्ल्ड स्टैटिस्टिक्स डे अगर पूछा जाए तो 20 अक्टूबर 2010 से जो है इसे स्टार्ट हुआ है और जो है ये 20 अक्टूबर को जो है हर साल सेलिब्रेट किया जाता है। तो जो भी क्वेश्चन पूछा होगा उसका जो है यहाँ पे सही आंसर है। तो बिल्कुल आपको याद रखना important days and the themes, उसके ऊपर भी वीडियो है। Current Affairs 2020 के playlist में ये मिल जाएंगे। हर सिक्स मंथ पे हमने जो है कवर अप किया है, तो दो वीडियो आपको मिल जाएंगे। कवर अप जरूर करके जाना क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन जरूर देखने मिल रहा है। धोला सदिया ब्रिज जो है इसके बारे में पूछा गया है, is named after, तो it is named after after Bhupen Hazarika जो है इनके जो है इनके नाम पे रखा गया है। धोला सदिया ब्रिज जो है इनके नाम पे ये रखा गया है। भूपेन हजारिका कौन है? He is basically Assamese film ये डायरेक्टर हैं। साथ में यहाँ पे अलग अलग इन्होंने म्यूजिक में भी बहुत सारे काम यहाँ पे किए हैं, तो इनके नाम पे जो है इसे नाम रखा गया। धोला सदिया ब्रिज जो है ये कौन से दो स्टेट को जोड़ती है ये भी पूछा जा सकता है, तो अरुणाचल प्रदेश और आसाम को ये जोड़ती है और बहुत बड़ा ब्रिज है ये। अभी करेंटली जो है ये सबसे बड़ा जो है रोड ब्रिज है करेंटली। तो ये दो स्टेट को कौन सा जोड़ती है ये भी क्वेश्चन पहले शायद बन चुका है। किनके नाम पे ये रखा गया है, तो भूपेन हजारिका के नाम पे रखा गया है। सीएए का फुल फॉर्म यहाँ पे पूछा गया था, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट जो है ये करंट का ही जो है क्वेश्चन है। तो सीएए का यहाँ पे जो है यहाँ पे सवाल बना था, बहुत आसान सा है ये बेसिक। देखिए क्वेश्चन टफ नहीं बन रहा है, क्वेश्चन बहुत आसान है, यहाँ पे क्वेश्चन टफ नहीं है। थोड़ा सा लेवल अगर हम मान सकते हैं कि पाँच परसेंट ऑफ है, एक दो क्वेश्चन जो है यहाँ पे आपको दिक्कत दे सकते हैं, लेकिन बाकी सब क्वेश्चन एकदम बेसिक क्वेश्चन जो है यहाँ पे पूछे जा रहे हैं। तो सीएए के बारे में पूछा गया था, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट जो है इसका फुल फॉर्म है। नोबेल प्राइज इन पीस बहुत जो है हमने इसे बहुत इसके ऊपर वीडियोस भी बनाए हैं, बहुत वीडियोस तो नहीं मतलब रेगुलर हमने अपडेट भी दिया है अपना कम्युनिटी टैब में। जब भी जिस चीज़ में नोबेल प्राइज दिया गया उसी दिन जो है इमीडिएटली हमने जो है कम्युनिटी टैब में भी अपडेट दिया, साथ में इसके ऊपर वीडियो भी अलग से बनाया। तो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को इस बार जो है दिया गया है, डब्ल्यू एफ पी को इस बार दिया गया है नोबेल प्राइज इन पीस जो है ये इस बार दो हज़ार बीस का दिया गया। तो ये सवाल बना था। नोबेल प्राइज बिल्कुल देख के जाना, क्वेश्चन वहां से बन रहे हैं। शायद मेडिसिन के बारे में पूछा गया था इससे पहले, तो बिल्कुल ध्यान रखना यहाँ से क्वेश्चन बन रहे हैं। और ये भी पूछा गया है कि कौन से फील्ड में नहीं दिया जाता है, याद रखना बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं, ये जो है मैथमेटिक्स में नहीं दिया जाता है नोबेल प्राइज। कितने फील्ड में दिया जाता है? सिक्स डिफरेंट फील्ड में ये दिया जाता है। वो सारे क्वेश्चन बन चुके हैं। महाराष्ट्र का गवर्नर के बारे में पूछा गया था, भगत सिंह कोश्यारी जो है ये करंटली जो है गवर्नर है महाराष्ट्र के। तो जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हमें मिले थे उनको हमने यहाँ पे कवर अप किया। फिफ्थ जनवरी शिफ्ट वन का, इसके बाद शिफ्ट टू का भी एनालिसिस करेंगे और लास्ट में जो है इस दिन के पूरे लास्ट में हम फाइनल एनालिसिस करते हैं शिफ्ट वन और शिफ्ट टू का, तो उसका भी वीडियो हम जरूर आपके लिए लाएंगे। तो वीडियो यहीं तक था, all the best, thank you.